हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग अपने First Flight का अगला पोएम पढ़ने जा रहे हैं दोस्त। ये हम लोगों का पोएम का सीरीज चल रहा है दोस्त। इसमें हम लोग पिछले वीडियो में क्या पढ़े थे? टाइगर इन अ जू। उसके पहले हम लोग पढ़े थे दोस्त Fire and Ice. आज हम लोग पढ़ेंगे how to tell wild animals. How to tell wild animals, ये पोएम हम लोग पढ़ेंगे दोस्त। चूंकि पोएम इसलिए पहले प्रायोरिटी में पढ़ रहे हैं दोस्त क्योंकि पाँच नंबर का क्वेश्चन फिक्स है, इससे पाँच नंबर हम लोग को आएगा ही आएगा। बस थोड़ा सा ध्यान रखना है, पाँच नंबर हम लोग कहीं नहीं गया, मतलब पूरे मार्क्स का एक परसेंट, मतलब जो आपका अस्सी परसेंट आएगा, नब्बे परसेंट आएगा, अट्ठानवे परसेंट आएगा, <clears throat> उसका एक परसेंट यानी कि पाँच नंबर, ठीक है, वो आपको ये पोएम दिला देगा दोस्त, अकेले अपने दम पे। इसलिए हम लोग इस पे थोड़ा फोकस कर रहे हैं, इसको प्रायोरिटी में पढ़ रहे हैं दोस्त, ठीक है। चलिए हम लोग आगे पढ़ते हैं। इसमें क्या करना है हम लोग को, क्वेश्चंस का जो पैटर्न है बोर्ड परीक्षा में, एक पोएम दिया रहेगा, उसका पाँच चार लाइन आठ लाइन ऐसे दिया रहेगा, एक स्टेंजा उसका दिया रहेगा और उस पर बेस्ट क्वेश्चंस होंगे। उसका एक क्वेश्चन जो बहुत इंपॉर्टेंट है, पोएट का नाम, ये आपको ध्यान में रखना है। जैसे how to tell wild animals में जो पोएट हैं कैरोलिन वेल्स हैं, ठीक है। अब आपको ध्यान देना है इस पोएम के कुछ वर्ड्स जो होते हैं हर पोएम में है, हम आपको बार बार बोल रहे हैं, जो उसके कुछ, कुछ जो वर्ड्स हैं उसको ध्यान में रखो, उसका सिनोनिम्स एंटोनिम्स ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। अभी देखिए क्या बोलता है, this humorous poem suggest some dangerous ways to identify wild animals. ये कविता में ह्यूमरस का मतलब क्या होता है? हास्यास्पद, मजाकिया, किसी भी सेंस बोलते हैं बहुत ह्यूमरस इंसान है, मतलब बहुत मजाकिया टाइप का इंसान है, हमेशा मजा मस्ती करते रहता है, उस टाइप से। ये जो कविता है ये हम लोग को बताती है कैसे एक खतरनाक dangerous ways to identify wild animals, जंगली जानवरों को पहचानने का बहुत ही खतरनाक तरीका है। कैसे पहचानेंगे भैया, यह बताता है कैसे आप पहचान सकते हैं। रीड इट अलाउड, जोर जोर से पढ़िए। Keeping keeping to a strong and regular rhymes, इस बात को ध्यान में रखिएगा कि इसके जो राइम्स हैं, राइम्स मतलब आपको पिछले वीडियो में समझाए थे, जो लयबद्ध तरीका होता है एक पोएम में। कविता को कैसे पढ़ते हैं, कविता का हमेशा गायन होता है, आप जानते होंगे। जैसे हम लोग क्या बोलते हैं, हिंदी में पढ़े होंगे ना, गद्य और पद्य, ठीक है। गद्य मतलब क्या होता है, आ, कहानी वाला होता है, और पद्य मतलब कविता वाला होता है। तो जो कविता का हम लोग गायन करते हैं और कहानियों को हम लोग पढ़ते हैं, तो यहाँ पर बोलते हैं इसको पहचानेंगे और उसके राइमिंग वर्ड, उसके राइम्स को, उसके लय को समझने की कोशिश करेंगे दोस्त। तो यहाँ पर क्या बोलता है, if ever you should go by chance, अगर कभी भी आपको अचानक से कहीं जाने का मौका मिले, to jungle in the east, मतलब पूरब के जंगल में, मतलब कभी आपको पूरब के जंगलों में जाने का मौका लगता है, and if there should to your advance a large and tawny beast, if he roars at you as you are dying, you will know it is the Asian lion. देखिए यहां पर वर्ड यूज किया गया D Y I N, dine. यहां डाइन का मतलब क्या है, डाइंग, I N G है, बट यहां पर राइमिंग करने के लिए जी को हटाकर सिर्फ डाइन लिखा गया है। ठीक है, इस तरह से वर्ड्स को ध्यान देंगे कि कैसे कैसे वर्ड इसमें यूज किया गया है। तो यहां पर बोलता क्या है, if ever you should go by chance to the jungle in the east, अगर कभी भी आपको पूरब के जंगलों में जाने का मौका लगता है तो क्या होगा, and if there should be you advance a large and tawny beast, अगर आपके सामने में कोई बादामी रंग का भयंकर ताकतवर कोई जानवर दिख जाए तो क्या करेंगे आप? If he roars at you, और आपके ऊपर अगर वो गरजे और आपको महसूस हो अब हम मर रहे हैं, तो क्या सोचिए कितना बड़ा बात बोला। अगर आप ईस्ट के जंगलों में जा रहे हैं और आपके सामने कोई एक बादामी रंग का बहुत ही भयंकर खतरनाक जानवर आ जाए और आपके ऊपर गरजे और आपको लगे कि अब हम मर रहे हैं, तो क्या समझिएगा कि तब आप समझेंगे कि वो कोई और नहीं है भैया, कौन है? एशियाटिक लॉयन है, एशियाई शेर है वो। मतलब समझिए क्या कवि जो है बताने की कोशिश कर रहा है हम लोग को। जाएं, गरजे, मतलब अरे भैया उसको देखते ही आधा तो प्राण निकल जाएगा, पता नहीं बचेगा कि नहीं बचेगा, भगवान भरोसे, लेकिन बताने की कोशिश कर रहा है। देखिए एक्सप्रेशन कैसा है, आए आपके ऊपर गरजे, आप लगे मर रहे हैं, अरे भैया मर कहाँ रहे हैं, पहले ही मर जाएंगे देख के उसको, है ना, ऐसा। दूसरा स्टैंजा बोलता है, और if sometimes when roaming around a noble wild beast greets you, अगर आप कहीं जा रहे हो, कहाँ, जंगल में ही भैया, पूरा बात तो जंगल का ही होगा ना, हम जंगल में ही घूम रहे हैं, जंगली जानवर कहाँ मिलेगा, मेरे घर में तो मिलेगा नहीं जानवर, जंगल में। अगर हम लोग जंगल में घूम रहे हों और वहां पर कोई प्यारा सा जानवर आपको ग्रीट करने आ जाए, ग्रीट मतलब क्या होता है, जैसे हम लोग किसी को ग्रीट करते हैं ना भैया, good morning, good afternoon, good evening, good night, greet करते हैं।
अगर वो करते हुए आपको दिख जाए with black stripes on a yellow ground, मतलब कैसा, येलो उसका पूरा बेस हो और उसके ऊपर काला स्ट्राइप्स हो, मानी काली पट्टियां हो, धारीदार हो। पीला पे काला कौन होता है भैया? सिर्फ बाघ ही होता है, ठीक है। Just notice he if he eats you, और आपको ऐसा लगे कि बस वो आपको खाने ही जा रहा है, खाने ही वाला है बस आपको। This simple rule may help you learn, ये सिंपल सा तरीका है भैया आपको सिखाने के लिए। The Bengal tiger to discern, मतलब आपको समझ क्या लेना चाहिए कि भैया कोई और नहीं, वो बंगाल टाइगर है। ए भैया कितना डरा डरा के क्या बोलते हैं, देखिए पोएट साहब क्या करते हैं, आपको बता रहे हैं कि आप जंगलों में जा रहे हो, घूम रहे हो और अचानक से कोई एक जंगली जानवर आपको ग्रीट करने के लिए पहुंच जाए, कैसा, क-, पीला काला पीला काला के तरह का शरीर वाला, ये तो भैया बाघ ही होता है। और तब आपको लगे कि बस वो आपको खाने ही वाला है, खा ही जाएगा, तो आपको सिंपल समझ लेना चाहिए कि भैया कोई और नहीं, वो बंगाल टाइगर है। भाई जब खा ही जाएगा तो हम समझेंगे कि खाक यहाँ तो प्राण निकल के हवा में चल जाएगा, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं। अगला है, if strolling forth a beast you view whose hide with spots is peppered, as soon as he has leapt on you, you will know it is the leopard. Twelve, I'll do no good to roar with pain, he'll only leap and leap again. देखिए कितना सुंदर से बोला गया है। अगर आप फिर से उसी जंगल में कहीं जा रहे हो, आगे बढ़ रहे हो, विचरण कर रहे हो, a beast you view, beast मतलब होता है जंगली जानवर, भयानक, कोई दैत्य टाइप का, अगर वो आपको दिख जाए, whose hide with spots is peppered, और आपको दिखाई दे दे क्या, स्पॉट्स, स्पॉट्स मतलब धब्बेदार, मतलब होता है ना दाना दाना टाइप का, उसको क्या बोलते हैं, स्पॉट्स बोलते हैं, black spots on your face, चेहरे पे काला धब्बा, वैसे ही स्पॉट्स ऑन his body अगर आपको दिख जाए, ज्यों ही वो आपको दिखता है, ज्यों ही वो आता है आपके पास सामने लिपट जाता है, जैसे एक बच्चे अपनी माँ को लिपट जाए, यहाँ माँ वाला बेटा वाला तो प्यार होगा नहीं भैया, जंगली जानवर है, दैत्य है, तो कैसे लिपटेगा, सोच के अंदाजा लगाइए, सिर्फ आपको एहसास हो जाएगा कैसे वो लिपटेगा। वो लिपटेगा तो आपको समझ में आ जाएगा भैया वो कोई और नहीं है, लियोपार्ड है, चीता है। तब I will do no good to roar with pain, तब वो क्या होगा, उस पीड़ा से वो दहाड़ेगा नहीं भैया, क्या करेगा? He will only leap and leap again. आपको इधर से दबोचेगा, उधर से दबोचेगा, और जब तक आपका प्राण नहीं ले लेता भैया, जब तक आपका जान नहीं ले लेता, वो आपके तरफ चिपक चिपक के रहेगा। इतना फुर्तीबाज तो होता है, इतना तो हम लोग जानते ही हैं कि लियोपार्ड जितना फुर्तीबाज कोई जानवर नहीं होता। तो कहने का मतलब ये है कि आपको कैसे पहचान, मैं देखो कितना ह्यूमरस है ये पोएम बच्चों, कि इतना ह्यूमरस बना दिया है कि आपसे आके लिपटेगा और आपको प्यार से मारेगा, कभी इधर नोचेगा, कभी इधर नोचेगा, कभी इसको नोचेगा। ए भैया इतना तड़पा तड़पा के पोएम क्यों हमको बताना चाहता है कि भैया आपको लिपटेगा, नोचेगा और आप करा भी नहीं पाएंगे। सोचिए, if when you are walking round your yard, अगर आप अपने बगीचे में, खेतों में घूम रहे हो, टहल रहे हो, you meet a creature there, आपको वहां पर क्रिएचर मतलब कोई जीव, किसी जीव से मुलाकात हो जाती है, who hugs you very very hard, hug मतलब होता है गले लगाना, जो आपको बहुत कस के गले लगाता है, बहुत कस के, कस के पकड़ता है आपको। Be sure it is a bear, आप बिल्कुल आश्वस्त हो जाएं कि भैया कोई और नहीं, भालू है। If you have any doubts I guess, मुझे लगता है अगर आपको इसमें कोई संशय है, डाउट मतलब संशय, संदेह, he will give you just one more caresses, तो क्या करेगा, तो मुझे लगता है कि वो आपको बहुत ज्यादा कस के और पकड़ेगा ताकि आपको एहसास हो कि हमको कितना ज्यादा वो प्यार कर रहा है। अरे भैया उसका प्यार तो देखेगा कब का प्राण निकल जाए। सारे जान, जंगली जानवरों के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं दोस्त, ये क्या है? ये यही तो है कि किस तरह से वो हम मेरा जान लेने वाला है, सब में तो मेरा जान ही ले रहा है, तो ये भी एक और जान लेगा, कस के पकड़ पकड़ के प्यार करेगा, हमको लगेगा कि मेरा प्राण ले लिया, उसका प्यार क्या, मेरा जान लेने वाला प्यार होगा। तो यहां पर ऐसा ही है दोस्त, वो भालू के बारे में एक्सप्लेन, सबसे पहले किसके बारे में एक्सप्लेन हुआ? एशियाटिक लॉयन। दूसरा किसके बारे में हुआ दोस्त? बंगाल टाइगर। तीसरा किसके बारे में हुआ दोस्त? लियोपार्ड। चौथा किसके बारे में हुआ? बियर। अब पांचवा पढ़ते हैं दोस्त, हम लोग ध्यान देंगे अपने पोएम को कैसे कैसे एक्सप्लेन किया गया है ताकि हम लोग को याद रहे और हम लोग अपने एग्जाम में लिख पाएं। अगला बोलता है, though to distinguish beast of prey a novice might nonplus, the crocodile you always may tell from the hyena thus, hyena come with merry smile but if they weep they are crocodiles. अब यहां समझिए कितना सुंदर से बात बोला गया है। हाइना और क्रोकोडाइल के बीच में एक, आ, क्या बोलते हैं, तुलनात्मक तरीके से यहां पर बताने की कोशिश की गई है। तो यहां पर आपको क्या समझना है कि हाइना किसको बोलते हैं? लकड़बग्घे को बोलते हैं। क्रोकोडाइल मतलब क्या होता है? मगरमच्छ होता है। यहां पर बोलता है though to distinguish beast of prey, अगर आपको शिकारी जानवरों को पहचानने में जैसे कोई भी आदमी घबरा जाता है कि कौन सा ज़्यादा खतरनाक है, कौन कम खतरनाक है, कौन आपको मार देगा, कौन नहीं मारेगा, इसको समझने में कभी-कभी आप घबरा, माने आपको कंफ्यूजन हो सकता है। तब आपको क्या करना चाहिए, the crocodile you always may tell from the hyena thus. इसमें क्या होता है, जिस तरह से कभी-कभी क्या होता है, मगरमच्छ को कोई लकड़बग्गा भी मान सकता है, क्या समझ रहे हैं, मगरमच्छ को कोई लकड़बग्गा भी बोल सकता है। लेकिन आपको ध्यान वाली बात यह है, जब hyena comes with a merry smile, hyena क्या आता है, जब आता है आपके पास तो उसके में बहुत ही अलग टाइप से उसकी मुस्कुराहट होती है, एक अलग टाइप से वो मुस्कुराता है। But if they weep they are crocodiles, लेकिन जब वो रोता है तो मगरमच्छ के जैसा रोता है। अब आप सोचिए, मगरमच्छ के आंसू हम लोग हिंदी में कविता में या कहीं पर भी ये हम लोग, अ, मुहावरा पढ़े होंगे, मगरमच्छ के आंसू, मतलब मगरमच्छ का आंसू नहीं होता भैया। तो हाइना का भी वही स्थिति है, वो इतना चतुर होता है, इतना धोखेबाज होता है कि अगर वो रोएगा तो लगेगा कि क्रोकोडाइल आंसू है। वो आपको सिर्फ बरगलाने के लिए करेगा, तो आपको पहचान में आ जाएगा कि भैया ये कौन है, तो ये हाइना है। समझ में आ रहा आपको? तो हाइना का ही ये पूरा सिचुएशन है, ठीक है। अगला हम लोग पढ़ते हैं दोस्त, अगला हो गया हाइना हो गया। The true chameleon is a small, जो वास्तव में जो कैमलियन मतलब गिरगिट जो होते हैं छोटे होते हैं, कैसे होते हैं, छोटे होते हैं। A lizard sort of things, लगता है कि जैसे लिजार्ड है, लिजार्ड मतलब छिपकली, छिपकली के जैसा गिरगिट भी एक छोटा सा जीव होता है। He hasn't any ears at all, उसके कान नहीं होते भैया, कान तो बिल्कुल ही नहीं होते। And not a single wings, और उसके पास ना कोई पंख होता है, ना पंख होगा ना क्या होगा, कान होंगे। If there is nothing on the tree, अगर आपको पेड़ पे दिखे कि वहां कुछ भी नहीं है, 'tis the chameleon you see, तब आपको ध्यान से देखने पे पता चलेगा कि वहां पर कोई और नहीं, गिरगिट है। यहां देखिए पोएम में टिस लिखा हुआ है, टी आई एस, यहां टिस नहीं है, दिस है, जो सुनने में अच्छा लगने के लिए, पोएटिक वर्ड बनाने के लिए इसको टिस बना दिया गया है दोस्त, ठीक है। तो आपको क्या समझना है कि this the chameleon you see, ये क्या है, यह गिरगिट है। समझ में आ रहा है? इस तरह से हम लोग का पोएम है दोस्त। इसके कुछ वर्ड्स हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं, जो इंपॉर्टेंट वर्ड है जिसको आप यूज करेंगे, जो हम आपको अर्थ बताए हैं पूरे पोएम का, उसमें अर्थ मिलाइएगा, बार-बार समझने की कोशिश कीजिएगा, आपको अच्छा लगेगा दोस्त।
अगला जो है, इसका कुछ क्वेश्चन आंसर हम लोग देख लेते हैं दोस्त। Does dying really rhyme with lion? Can you say it it in such a way that it does? मतलब क्या बोलता है यहाँ पर, does dying really rhyme with lion? क्या यहाँ पर लॉयन के साथ ये वास्तव में जो राइम बना रहा है, मतलब पोएटिक वर्ड बना रहा है डाइंग, डी वाई आई एन। हम आपको क्या बताए थे, डी वाई आई एन डाइंग के लिए शॉर्ट फॉर्म है, डाइंग का शॉर्ट फॉर्म है जो कि राइमिंग वर्ड बनाया गया है इसको, जो सुनने में अच्छा लगे, उस सेंटेंस के साथ मैच करे। तो बोलता क्या है, डाइंग उसके जगह यूज किया गया है। कैन यू से, क्या आप कह सकते हैं it in such a way that it does, जैसा कि यूज किया जाता है वैसा ही। तो अगर दोस्त हम लोग जैसा बोला जाता है डाइंग बोलते तो शायद सुनने में उतना अच्छा नहीं लगता है, डाइन बोलते हैं तो अच्छा लगता है, इसलिए ऐसा यूज किया गया है। How does the poet suggest that you identify the lion and the tiger when you can do so according to him? Poet के अनुसार आप कैसे समझ सकते हैं, क्या कर सकते हैं? How does the poet suggest, poet कैसे यहां पर सजेस्ट करता है कि you identify the lion and tiger, lion को और टाइगर को आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? तो वहां पर आपको देखिएगा, पहला में क्या होगा कि आप देख के ही डर रहे हैं, ठीक है। देखिए पोएम में क्या बोलता है, if he roars at you as you are dying, जब आपके ऊपर गरजता है बस आप मरने लगते हैं, ये लॉयन के साथ है। और टाइगर के साथ क्या सेंटेंस लिखा हुआ है, ध्यान देखिएगा कि just notice if he eats you, आप ध्यान देंगे कि जब बस वो आपको खाने ही वाला है, वहां पर गरजेगा तो आप मर रहे हैं, यहां पर खाएगा तो आप मर रहे हैं। ये देखिए दोनों में सेंटेंस में देखेगा, ये आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर देगा इसके मतलब को, ठीक है। कि आप दोनों को कैसे पहचानेंगे, लॉयन के साथ गरज के आपको मार रहा है और टाइगर आपको खा के आपको मार रहा है, ठीक है। इस तरह से आप समझेंगे कि दोनों में कैसे हो रहा है। Do you think the word leapt and leap in the third stanza and spelled correctly? आपको बोलता है क्या यहां पर जो वर्ड यूज किया गया है लेप्ट और लेप, जो लियोपार्ड के लिए यूज किया गया था, जो बार बार आपको गले लगाता है मारने के लिए। Why does the poet spell them like this? क्या दोनों सही उच्चारण किए गए हैं? नहीं दोस्त, उच्चारण तो सही नहीं है, लेकिन दोनों का माने स्पेलिंग सही नहीं है, उच्चारण तो सही है ना। लेप, लेप ही पढ़ते हैं, उच्चारण सही है बट लिखा हुआ स्पेलिंग में थोड़ा सा प्रॉब्लम है, लेकिन उच्चारण दोनों का सही है।
अगला जो है, क्यों ऐसा यूज किया गया, सुनने में अच्छा लगने के लिए। अगला जो वर्ड है दोस्त, do you know what a bearing, uh, bear hug is? It's a friendly and a strong hug such as bears are thought to give as they attack you. Again hyenas are thought of laugh and crocodiles to weep, crocodile tears. हम अभी जो आपके बारे में बात कर रहे थे। As the swallow their victims, क्या वो अपने, अ, जो विक्टिम को पूरा निगल जाते हैं। Are there similar expression and popular ideas about wild animals in your own language? यहां पर देखिए, बियर हग का मतलब क्या हुआ, भालू जैसे आपको गले लगाता है, आलिंगन करता है। यहां पर उसके बारे में बताया गया है। उसके बाद आपको आक्रमण कर सकता है, ठीक है। और इस तरह से आप समझेंगे कि जो हाइना है, चाहे, अ, आपका क्रोकोडाइल है, इसमें जो शब्द का यूज किया गया है दोस्त इस पोएम के हिसाब से, अ, रिदमेटिक करने के लिए, सिचुएशन को एक्सप्लेन करने के लिए हाइना को क्रोकोडाइल से तुलना करके बताया गया है और भालू को आपसे आलिंगन करने के लिए बताया गया है कि कैसे वो आपको आलिंगन करता है। इस तरह से दोस्त हम लोग का सारा जो, अ, क्वेश्चन आंसर्स है ऑलमोस्ट, अ, कंप्लीटेड है दोस्त। और कुछ क्वेश्चन जो हैं जो आपको खुद से अटेम्प्ट करने हैं, कैसे आप अटेम्प्ट करेंगे, जो स्टेंजा दिया रहेगा उसको आप पढ़ेंगे, पढ़ के समझ के उसको एक्सप्लेन आप करेंगे जैसे हम लोग अर्थ बताएं दोस्त, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगा होगा, आपको समझ में आया होगा। क्या करेंगे इसको एक दो बार आप खुद से सुनेंगे, ट्राई करेंगे समझने का, वर्ड मीनिंग को ध्यान में रखेंगे, सिनोनिम्स एंटोनिम्स समझने की कोशिश करेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट बात अपना बोर्ड एग्जाम को ध्यान में रखते हुए इसका तैयारी करेंगे दोस्त, ठीक है। मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए पोएम के साथ। आप अच्छे से तैयारी कीजिए, अच्छा स्कोर कीजिए दोस्त। Thank you.